हम इस गाने को क्यों बुरा करें? क्या हमें नसीबो लाल से मसला है? आ, क्या हमें इस गाने से मसला है? क्या हमें इसके म्यूजिक से मसला है? क्या हमें इसके लिरिक्स से मसला है? हमें मसला किस चीज़ का है? ये वाकई अपना मुवाजना और अपना मुहासबा करने की ज़रूरत है कि हमारी पसंद नापसंद इस हद तक नीच हो चुकी है, इस हद तक छोटी हो चुकी है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर the Kiran Naz show. मैं हूं Kiran Naz. मैं बात करने वाली हूं जी आज PSL सीजन 6 जिसका हो रहा है आगाज़। कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कितने ज़बरदस्त मुकाबले होने जा रहे हैं, ये सब बात की बात है। सबसे पहले जो मसला बना हुआ है वो बना हुआ है PSL सीजन 6 का वो सॉन्ग जिसका आगाज़ किया है नसीबो लाल साहिबा ने। अजीब किस्म के मामलात इस वक्त हमारे सामने हैं। अजब एक social media पर तूफ़ान बदतमीज़ी भी मचा हुआ है, मीम्स पे मीम्स बन रही हैं, लोगों को बड़ी परेशानी है, बड़ा मरोड़े उठ रही हैं लोगों के पेट में कि जी बहुत बुरा गाना गा दिया, क्यों ऐसा गाना गा लिया, क्यों नसीबो लाल साहिबा से गाना ये गवा दिया, इतना बेकार गाना, इतना बुरा गाना। और फिर उसके बाद काउंटर आंसर्स भी हो रहे हैं उस पर। बहुत सारे लोगों को आ, ये गाना बहुत अच्छा लगा है, बहुत सारे लोग जो है वो नसीबो लाल साहिबा को डिफेंड करते हुए दिखाई दे रहे हैं। And on a serious note, बल्कि मैं सबसे आखिर में बताऊंगी कि मुझे ये सॉन्ग कैसा लगा है। बट मैं आज अपने प्रोग्राम में भी इस बारे में बात कर रही थी। आ, ये पैरामीटर्स क्या होते हैं वैसे, मुझे ज़रूर आज की वीडियो पर आ, मैं अपनी टीम से कहूँगी कि ज़रा कमेंट सेक्शन को ऑन ही रखिएगा, आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा और बताइएगा ज़रूर कि ये आ, इसका जो लाइक क्या कह लीजिए इसको, पैरामीटर्स क्या हैं, अच्छे गाने की और बुरे गाने की तमीज़ क्या है। अगर ये तमीज़ है कि जो चीज़ आपके कानों को अच्छी ना लगे तो वो गाना बुरा है, और जो गाना आपके कानों को अच्छा लगे, आपको सुनने में अच्छा लगे, वो गाना अच्छा है। तो PSL के गाने के लिए फिर मुझे यहाँ पर थोड़ी सी परेशानी होती है। जब आप ग्राउंड के लिए और क्राउड के लिए कोई गाना गाते हैं तो वो इसी तरह का गाना होता है ना कि जहाँ पर शोर शराबा हो, जिस पे पूरा क्राउड उछल रहा हो, खुशी में हो, एक्साइटमेंट हो, इसी तरह के सॉन्ग्स होते हैं। तो फिर नसीबो लाल का जो गाना है आज वेखेगा क्राउड, वो आ, क्यों बुरा गाना है। फिर सेकेंडली ये कि इससे पहले भी लास्ट ईयर अली अजमत साहब का जो गाना था उस पर भी बड़ी तनकीद हुई थी, वो भी लोगों ने कहा था कि बहुत बुरा गाना गाया है, आ, बड़ा बुरा गाना बनाया गया है। उस पर खैर अली अजमत का स्टेटमेंट जो था वो भी बड़ा मुख्तलिफ था और जो नसीबो लाल साहिबा का स्टेटमेंट आया वो भी बड़ा मुख्तलिफ है। लेकिन अली अजमत साहब ने तो डायरेक्ट कह दिया था कि जी गाना तो बहुत ज़बरदस्त, बहुत शानदार, बड़ा फंटास्टिक, बट कुछ वो सिंगर्स जिन्होंने पहले ही गाना गाया था, ऑब्वियसली उनका इशारा अली ज़फ़र की तरफ था, वो उन्होंने पूरी पूरी टीम्स जो हैं वो इसके ऊपर इंजेक्ट की हैं जो कि social media पर जाकर ट्रोल कर रहे हैं और इस गाने को फ्लॉप करने की social media पर इसका ट्रेंड चला रहे हैं। आ, ये अली अजमत के साथ हुआ था, बकौल अली जफ, अली अजमत के कि अली ज़फ़र ने किया था, बट यहाँ पर नसीबो लाल साहिबा के साथ किसने किया है? ये क्या हम सब ने मिलकर किया है जो social media पर इस गाने को बड़ा ट्रोल भी कर रहे हैं और इसके ख़िलाफ़ बड़ी मीम्स भी बन रही हैं, बड़ी अजीब सी बातें भी हो रही हैं। पता नहीं क्यों हमारे अंदर ये बड़ा मसला है कि हम किसी को अप्रिशिएट नहीं करते। हम social media के ऊपर, ठीक है, एक हमारे पास एक बड़ा प्लेटफॉर्म है, हर किसी को अपनी राय देने की इजाज़त है, बट राय भी तो कॉन्क्रीट हो ना, राय भी तो ऐसी हो कि जिसका फिर आपके पास एक बड़ा सॉलिड जवाब हो। क्या हम कभी अपनी चीज़ों को, अपने की हुई बात को, अपने किए हुए कमेंट को कभी हम गो थ्रू करते हैं? कभी हम ये अपने आप से पूछने की कोशिश करते हैं कि जी हमारे किसी भी कमेंट की वजह से या हमारी किसी भी तनकीद की वजह से सामने वाले के ऊपर इसका असर हो क्या रहा है, या आ, हमारी बात की वजह से किसी को कोई तकलीफ़ तो नहीं पहुंच रही, आ, किसी के साथ कोई ज़्यादती तो नहीं हो रही। नसीबो लाल का ये सॉन्ग, लाइक नसीबो लाल साहिबा, आ, मेरी मेरी अपनी, मैं आपको बताती हूँ, मैं अगर नसीबो लाल का कोई कभी गाना, जैसे मैंने ये psl का पहली दफ़ा ये गाना सुना तो मेरे जहन में वो जो पंजाबी फिल्में होती हैं और पश्तो फिल्में होती हैं, उसमें जो ख़वातीन होती हैं वो आ, खेतों में और मुख्तलिफ डांस कर रही होती हैं, मेरे जहन में वो आना शुरू हुआ क्योंकि नसीबो लाल इस तरह के स्टेज सॉन्ग्स वो गाती हैं, इस तरह की पंजाबी मूवीज़ के वो सॉन्ग्स गाती हैं और उस पर आ, हमारी बड़ी अच्छी अच्छी हीरोइंस जो हैं वो डांस करती हुई दिखाई देती हैं, तो मेरे जहन में एकदम उस तरह का कुछ आया। तो लाइक यहाँ पर मुझे ये बात समझ नहीं आ रही कि हम हम इसको किस किस पैरामीटर में देख रहे हैं, हम इस गाने को क्यों बुरा करें? क्या हमें नसीबो लाल से मसला है? आ, क्या हमें इस गाने से मसला है? क्या हमें इसके म्यूज़िक से मसला है? क्या हमें इसके लिरिक्स से मसला है? हमें मसला किस चीज़ का है? अगर मसला अगर मसला ठीक है, बाकी सारी चीज़ें म्यूज़िक से मसला है, it's okay. अगर आपको लिरिक्स से मसला है, it's okay. अगर आपको इसकी आ, वो कॉम्पोजिशन से मसला है, सॉरी, वो भी ठीक है। बट अगर आपको शख्सियत से मसला है तो वो बड़ी तकलीफ़ की बात है। क्या हमारी सोचें इतनी ज़्यादा ब्रांडेड हो चुकी हैं कि हमारे सामने कोई बड़ा ब्रांड खड़ा कर दें, जी आतिफ असलम अगर गा दें और कुछ भी गा दें तो बेहतरीन हो। गो के Atif Aslam he is best, Ali Zafar कुछ भी गा दें, जैसा भी गा दें, he is also best, but कुछ भी गा दें वो बेहतरीन होगा, बेस्ट होगा। बट क्योंकि नसीबो लाल की सिलेक्शन की गई है, नसीबो लाल ने ये psl का सॉन्ग गाया है, तो इसलिए ये बुरा गाना है। अगर ये मेंटालिटी है, अगर ये सोच है, अगर ये सोच इतनी ज़्यादा हमारे अपने तहत ब्रांडेड और वैसे ये बड़ी घटिया और नीच सोच है, अगर सोच ये हो गई है तो फिर तो बड़ी तकलीफ़ की बात है। अगर ये गाना बुरा सिर्फ और सिर्फ इस वजह से है कि इसमें नसीबो लाल को सेलेक्ट किया गया है, नसीबो लाल ने ये गाना गाया है और उनकी शख्सियत से, उनकी पर्सनैलिटी से और एक खातून से अगर किसी को मसला है तो फिर तो ये वाकई अपना मुवाजना और अपना मुहासबा करने की ज़रूरत है कि हमारी पसंद नापसंद इस हद तक नीच हो चुकी है, इस हद तक छोटी हो चुकी है कि हम एक यहीं पर ही अगर कोई और बड़ी शख्सियत होता आ, तो शायद वो जितना भी बुरा गाना गाया होता वो हमें बहुत अच्छा लग रहा होता। अगर सोच सिर्फ और सिर्फ नसीबो लाल तक महदूद है फिर तो ये बड़े तकलीफ़ की बात है। Anyway ji, be Pakistani and buy Pakistani. मेरे पास जब ये यूट्यूबर्स आते हैं और दीगर लोग आते हैं, ख़ासतौर पे डिजिटल मीडिया के लोग आते हैं, तो उनका एक बड़ा ये ख़ास जुमला होता है, वो बोलते हैं तो हमें ऐसा होना चाहिए, हमें पाकिस्तानी होना चाहिए और हमें पाकिस्तान की चीज़ों को ओन करना चाहिए। जैसा भी गाना बन गया है, हम बाहर वालों को क्या मौका दें, हम तो खुद लगे हुए हैं उसके ऊपर कि हम किसी भी तरीके से ये बावर कराने की कोशिश करें कि जी बहुत ही बेकार, बहुत बुरा गाना गा दिया। भाई पिछले दो तीन सीजन्स मैं खुद मैं कोक स्टूडियो की बड़ी फ़ैन रही हूँ, बट पिछले दो तीन सीजन्स शायद कोक स्टूडियो के गाने इतने ज़्यादा हिट नहीं हुए, इसके अलावा भी चीज़ें आती रहीं, वो भी नहीं हुए, तो इस पर इतनी ना ट्रोल हुआ ना इतना social media पे एक तूफ़ान बदतमीज़ी शुरू हुआ। तो अगर आपकी नज़र में आपको एक गाना अच्छा नहीं लगा है, बहैसियत पाकिस्तानी हम उस गाने को ओन करते हैं, ठीक है जी अच्छी चीज़ भी है तो हमारी है, बुरी चीज़ भी है तो हमारी है, हमारा गाना है, क्यों ना हम इसको ओन करें, ज़रा अपनी सोच के अंदर पॉजिटिविटी लेकर आएँ। मैंने आपको कहा था कि मैं आगाज़ में बताऊंगी कि मुझे ये सॉन्ग कैसा लगा। तो पहली दफ़ा जब मैंने सुना था ऑब्वियसली मेरे फील मुझे वो वाली आई थी, आ, डांस करती हुई पंजाबी अदाकाराएँ या पश्तो फिल्मों की हीरोइन है वो डांस करती हुई आई थी। बट जब मैंने उस गाने को दोबारा सुना तो मुझे वो क्राउड का और वो जो एक ग्राउंड का प्रेशर और जो ग्राउंड की फील होती है, आप में से जितने लोगों ने स्टेडियम में जाके मैच देखा होगा उनको यकीनन इस चीज़ का अंदाज़ा होगा। तो ये अगर आप एक कमरे में बैठ के ये गाना सुनेंगे ऑब्वियसली आपको बुरा लगेगा, ऑब्वियसली बुरा लगेगा। बट जब आप ग्राउंड को कंसिडर करते हुए आप बाहर निकल के ज़रा ये गाना सुनेंगे तो इसकी फील डिफरेंट होगी। सो पर्सनली मुझे नसीबो लाल वाला जो पार्ट है ओवरऑल, जहाँ से फिर आयमा बेग का शुरू होता है एंड then young stunners का शुरू होता है, उस पर मैं कमेंट नहीं करना बल्कि मैं कर ही देती हूँ, वो मुझे नहीं पसंद आया uh, क्योंकि मुझे वो अली ज़फ़र वाले जो सॉन्ग्स हैं वो psl के और उसके overall I love that song. Naseebo Lal का जो पीस है मुझे तो वो बहुत पसंद आया, मुझे उनका म्यूज़िक बड़ा पसंद आया, उनके गाने का स्टाइल बड़ा पसंद आया, और चूंकि उनका एक अपना ही यूनिक अंदाज़ है, अपना ही अलग स्टाइल है और उन्होंने उसी स्टाइल में वो गाना गाया है, सो मुझे तो नसीबो लाल का वो पीस बहुत अच्छा लगा है। बाकी आप लोगों की राय, अपनी राय का इजहार इस बात पे नहीं, लेकिन वो जो मैंने पूछा है ना कि पैरामीटर्स क्या होते हैं, तमीज़ क्या होती है, उसका राय, उसका ज़रूर प्लीज़ इजहार कीजिएगा। आप लोगों से मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। एंड लास्ट में यही कहूँगी कि पाकिस्तानी है हम जी, अपनी चीज़ अच्छी हो या बुरी हो, ओन करना सीखें। Take care.